आने वाले समय में सीएम सिटी के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। कई नई योजनाओं को अमली जामा पहनाने की कोशिशें चल रही हैं। इसमें सबसे पहले विभाग की योजना ये है कि सामान्य अस्पताल में आने वाली गर्भवती महिलाओं को परेशानी ना हो, उनका मौके पर और समय पर इलाज हो सके। इसके लिए विभाग द्वारा सामान्य अस्पताल के लेबर रूम का विस्तार किया जाएगा, जिसमें 35 या 40 अतिरिक्त बेड लगाए जाएंगे। इसके अलावा सामान्य अस्पताल में आधुनिक आईसीयू का निर्माण किया जाएगा। ये जानकारी करनाल के civil surgeon doctor Yogesh Sharma ने Samachar Express के साथ विशेष बातचीत में कही। उन्होंने जानकारी दी कि मौजूदा समय में कोरोना के चलते स्वास्थ्य विभाग की कई योजनाएं पाइपलाइन में हैं, जिन्हें शीघ्र ही पूरा किया जाएगा। उन्होंने बताया कि करनाल में शीघ्र ही 200 बेड का एक अस्पताल तैयार किया जाएगा, जिसकी विस्तृत जानकारी आला अधिकारियों तक पहुंचा दी गई है। कोरोना को लेकर उन्होंने कहा कि करनाल की स्थिति बेहतर है। प्रतिदिन 1200 से 1500 तक लोगों के सैंपल लिए जा रहे हैं। मौजूदा समय में करनाल अन्य राज्यों की अपेक्षा बेहतर स्थिति में है, लेकिन लोग इसको हल्के में मत लें। आने वाले 2 महीने में इस बीमारी को लेकर घातक हो सकते हैं। इसलिए लोगों से अपील है कि वह ढिलाई ना बरतें और बीमारी को हल्के में ना लें। कोई भी लक्षण सामने आने पर तुरंत अपनी जांच करवाएं। करनाल से तरुण मदान की रिपोर्ट।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और आप इस समय देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको बता दूं कि मैं इस समय मौजूद हूं सिविल सर्जन कार्यालय में और मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं करनाल शहर के civil surgeon doctor Yogesh Sharma. मैं आपको बता दूं कि इससे पहले यह करनाल में पिछले कई सालों से स्वास्थ्य सेवाएं दे रहे हैं लोगों को और अब इन्होंने पिछले काफ़ी समय से यहाँ पर सिविल सर्जन कार्यभार संभाला हुआ और इनके कार्यभार संभालने के बाद इनके कार्यभार संभालने के बाद जिस तरह से कोरोना जैसी महामारी ने पैर पसारे, उसके लिए इनके क्या एफर्ट्स थे ये सबको पता है। किस तरह से इन्होंने लोगों को जागरूक करने का काम किया है, किस तरह से इन्होंने मरीजों के हितों के लिए काम किया है और स्वास्थ्य विभाग द्वारा और क्या अपडेट्स हैं और स्वास्थ्य विभाग द्वारा और लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं देने के लिए क्या क्या योजनाएं अमल में लाई जाएंगी या कुछ या पाइपलाइन में है या कुछ काम कर चुकी हैं, इनके बारे में बात करेंगे हम डॉक्टर योगेश शर्मा से। सर, सबसे पहले आपका स्वागत है Samachar Express में।
Thank you, thank you.
Doctor साहब, मौजूदा समय में करनाल में कोरोना की क्या स्थिति है?
अगर हम आज तक की बात करें तो अभी हमारे पास अराउंड 465 एक्टिव केसेस हैं और जिसमें से लगभग 50 के आसपास केस ऐसे हैं जो हॉस्पिटलाइज्ड हैं, जहाँ जिनको माइनर प्रॉब्लम है। बाकी most of the cases are home isolated और उसके लिए हमारी होम आइसोलेशन टीम्स जो हैं वो रेगुलरली उनको विज़िट करती हैं और उनको मेडिसिन किट और सारी तरह की और आईएमए के साथ मिलके उनकी डेली हमारी टीम्स जो हैं उनकी स्वास्थ्य की पूछताछ करती रहती हैं। किसी तरह की कोई दिक्कत हो तो इमीडिएटली रिएक्ट किया जाता है। कोरोना की जहाँ तक बात है, इस वक्त करनाल की स्थिति हम काफ़ी अभी बेहतर स्थिति में हैं। अगर NCR की बात करें, वहाँ बहुत केसेस आए हैं, पर लोगों के सहयोग से और विभाग के अपने प्रयासों से ये अभी हम जो हमारी पॉजिटिविटी रेट है वो काफ़ी कम है, अराउंड 3 to 4 की पॉजिटिविटी रेट हमारा आ रहा है, जो कि एक अच्छा माना जाता है प्रेजेंट सिनेरियो में। लेकिन फिर भी क्योंकि आजकल पोस्ट फेस्टिवल सीज़न और प्लस जो शादियों का जो समय है, और स्पेशली शादियों में क्योंकि लोग काफ़ी क्लोज़ रहते हैं और प्रॉपर जो प्रोटोकॉल्स हैं उसको भी फॉलो नहीं किया जाता, मास्क इत्यादि या सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती, तो कहीं ना कहीं इस का फिर बढ़ने का एक खतरा बना हुआ है। तो मैं सभी से, अपने शहर के वासियों से सबसे निवेदन करना चाहूँगा कि इस शादियों के मौसम में कृपया इस पूरी तरह इस चीज़ का ध्यान रखें, अपनी सेलिब्रेशन ज़रूर करें, लेकिन इस बात का पूरा ध्यान रखें कि कहीं हम इस प्रोटोकॉल्स को भूल ना जाएं। उसमें सोशल डिस्टेंसिंग है, मास्क पहनने हैं और हैंड सैनिटाइजेशन है, इसका लगातार प्रयोग प्रॉपर तरीके से ज़रूर करते रहें कि क्यों हम अपने ज़िले को, अपने शहर को बचाना हम सबका कर्तव्य है। केवल विभाग या गवर्नमेंट एजेंसी इसको नहीं कंट्रोल कर सकती, कहीं ना कहीं सोसाइटी को भी पूरा अपना योगदान इसमें देना रहे। कोई भी छोटा से छोटा सिम्टम भी हो, फीवर, कोई ILI type symptom हो, तो इमीडिएटली नियरेस्ट सेंटर के ऊपर जाके टेस्ट ज़रूर करवाएं, अपना भी करवाएं, अपने साथ बाकी फैमिली मेम्बर्स जो कांटेक्ट में आए हैं उनका भी ज़रूर करवाएं। टेस्ट ना करवाने से हम इस प्रॉब्लम को बढ़ने में कहीं ना कहीं बढ़ावा देते हैं।
देखिए, डॉक्टर साहब ने बताया कि इस समय मौजूदा क्या हालात हैं, बाकी शहरों के बेहतर NCR की अपेक्षा करनाल में बेहतर है। यहाँ पॉजिटिविटी रेट 3% के आसपास आ रहा है, जो कि बेहतर माना जाता है। उनका ये भी कहना है कि आज के दिनों में जो मौजूदा समय है, मौजूदा समय में पहले फेस्टिवल थे, आजकल शादियों का सीज़न है, तो लोग कहीं ना कहीं प्रोटोकॉल को तोड़ रहे हैं। वो सेलिब्रेशन ज़रूर करें लेकिन प्रोटोकॉल को ना तोड़े, क्योंकि कोरोना अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। कोरोना कम ज़रूर बताया जा रहा है लेकिन ख़त्म नहीं हुआ। कहीं ये ना हो कि हम अपने सेलिब्रेशन के चक्कर में कोई बीमारी को हम दावत दे लें। इसके बाद इन्होंने यह भी कहा कि जो आज मौजूदा समय है, मौजूदा समय में करनाल की जो स्थिति है, ताज़ा स्थिति है, उसमें जनता का पूरा सहयोग उन्हें मिल रहा है। स्वास्थ्य विभाग और गवर्नमेंट एजेंसीज को अकेले कुछ नहीं कर सकती जब तक जनता जागरूक नहीं होगी। इसलिए जनता से अपील है कि अगर उनमें कहीं भी कुछ छोटा मोटा सिम्टम नजर आता है तो वो ज़रूर कोरोना टेस्ट करें, क्योंकि टेस्ट से बच के वो बीमारी से नहीं बच सकते। अपने साथ साथ अपने परिजनों में भी अगर उनको कहीं लगता है कोई सिम्टम्स हैं तो वो ज़रूर करें। सर, मौजूदा समय में सैम्पलिंग की कितनी एवरेज आ रही है?
ये हमारा डेली एवरेज जो है लगभग 1200 से 1500 के बीच में है।
जो एक हेल्दी हमारा नंबर है। और अभी एक हफ़्ता पहले हमने एक स्पेशल ड्राइव भी करी गई थी जिसमें लगभग 5,500 एक ही दिन में सैंपल करे गए थे। तो सैम्पलिंग ज़्यादा से ज़्यादा करने का यही एक मकसद है कि हम पेशेंट को इमीडिएटली आइडेंटिफाई कर सकें और उसको आइसोलेट करके चेन को ब्रेक कर सकें। तो मैं एक और चीज़ अपने सभी ज़िलावासियों के ध्यान में लाना चाहता हूँ कि ये 1 या 2 महीने जो हमारे हैं बहुत क्रूशियल हैं। अगर हम इसमें थोड़ी सी ज़्यादा सावधानी बरत लें तो हम कहीं ना कहीं अपने डिस्ट्रिक्ट को, अपने शहर को इसको से इंसुलेट कर सकते हैं और इसकी और पॉजिटिविटी रेट को हम कम कर सकते हैं। क्योंकि जैसा कि सब जानते हैं कि जल्दी ही वैक्सीनेशन की भी शुरू होने की उम्मीद है, तो उसलिए ये है कि हम ये जो 2-3 महीने हैं जब तक कि वैक्सीन या और इसके चीज़ें नहीं आ जाती हैं, तो हमें इससे अपना बचाव पूरी तरह करके रखना है।
ठीक है डॉक्टर योगेश ने बताया कि आने वाले 1 या 2 महीने ज़्यादा क्रूशियल हो सकते हैं, इसलिए लोगों को अधिक से अधिक सावधानी बरतनी चाहिए ताकि वो बीमारी से बच सकें और अपने शहर को स्वस्थ शहर बना सकें। इसके लिए विभाग प्रयासरत है। प्रतिदिन 1200 से लेकर 1500 तक की सैंपलिंग की जाती है। अधिक सैंपलिंग करने का मतलब ये है या औचित्य सिर्फ यही है कि यदि किसी के अंदर कोई उस बीमारी कोई सिम्टम है तो वो सामने आ जाए और उनका घर पर ही इलाज किया जा सके। मैं आपको बता दूं 465 केस अभी तक मिल चुके हैं, एक्टिव केस हैं करनाल जिले के आज के समय में, जिनमें से मात्र 50 मरीज ऐसे हैं जिनको कुछ बीमारियों के चलते हॉस्पिटल में रखना पड़ रहा है। बाकी सभी के सभी होम आइसोलेट हैं और स्वास्थ्य विभाग की टीमें उन पर प्रॉपर नज़र भी रखी जा रही हैं। IMA Karnal unit की टीम और स्वास्थ्य विभाग की टीम में संयुक्त रूप से ऐसे मरीजों पर प्रॉपर ध्यान दे रही है जिनको होम आइसोलेट किया गया ताकि उनकी किसी भी तरह कोई परेशानी ना आए। इससे पहले हम आपको यह भी बता चुके हैं कि IMA और स्वास्थ्य विभाग ने मिलकर हर मरीज का अपडेट और अपने आप को उस मरीज को डाटा अपने पास पूरी तरह से रखा हुआ, कोई भी मरीज इन पर फ़ोन पर भी कॉल करके इनसे बातचीत कर सकता है और अपनी समस्या का हल पा सकता है। डॉक्टर साहब, कोरोना से हटकर अगर हम बात करें, स्वास्थ्य विभाग द्वारा करनाल जिले में को और स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए क्या कोई नई योजना है जो पाइपलाइन में हो या फिर कोई ऐसी सुविधा या कोई ऐसी मशीनरी करनाल सिविल हॉस्पिटल में आ गई हो जिससे कि मरीजों को लाभ मिल सके?
देखिए, कोरोना टाइम में सभी जो हमारे संस्थाएं हैं, चिकित्सा संस्थाएं हैं, इनको और बेटर फैसिलिटीज़ देने के लिए सरकार भी कार्यरत है। उसी कड़ी में सिविल हॉस्पिटल करनाल जो प्रेजेंटली कल्पना चावला के कैंपस से चल रहा है, वहाँ पे एक एडिशनल 35 बेड्स जो लेबर रूम के लिए हैं, लेबर रूम की एक्सटेंशन के लिए अभी कार्य शुरू हो रहा है, जिसमें कि क्योंकि वहाँ काफ़ी ये देखा गया था, गर्भवती महिलाएं जब आती हैं तो रश पीक टाइम पे ऐसी स्थिति भी बन जाती है कि बेड्स की कमी होनी महसूस की गई थी। तो उसके लिए एक 35 to 40 beds का एडिशनल वहाँ पे लेबर रूम कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त आईसीयू एक बहुत अच्छा जो है फैसिलिटी है जो Specially not only for Covid but also for other respiratory जो हमारे प्रॉब्लम्स होती हैं, आईसीयू की फैसिलिटी, एक अच्छा आईसीयू जो है वो शुरू कंस्ट्रक्शन उसकी शुरू की जा रही है अभी सिविल हॉस्पिटल में। ऑक्सीजन मैन्युफैक्चरिंग के लिए एक पीछे एक प्लांट अभी लगने की वहाँ के लिए भी हमारे सिविल हॉस्पिटल में उसकी तैयारी करी जा रही है। तो ये जो एग्जिस्टिंग सिविल हॉस्पिटल है, ये कुछ सुविधाएं हैं जहाँ दी जा रही हैं। इसके अतिरिक्त फ्यूचर में विभाग की तरफ से नया हॉस्पिटल जो है 200 बेडेड, उसके लिए भी प्रयास किए जा रहे हैं कि और अपना उसके लिए जो हमारे लैंड मिली हुई है उसमें उसके अतिरिक्त लैंड लेने के साथ कि और ज़्यादा सुविधाएं और state of art 200 bedded hospital बना सकें, उसके लिए भी प्रयास किए जा रहे हैं।
देखिए, इन्होंने बताया कि किस तरह से अब करनाल में और बेहतर सुविधाएं आने वाले समय में मिलेंगी। गर्भवती महिलाओं को सिविल हॉस्पिटल के अंदर परेशानी ना हो, इसके लिए लेबर रूम को एक्सटेंड किया जा रहा है। उसमें करीब 35 से 40 अतिरिक्त बेड लगाए जाएंगे ताकि उन्हें किसी भी प्रकार की समस्या का सामना न करना पड़े। इसके अलावा एक बेहतर आईसीयू बनाया जा रहा है करनाल में, करनाल के सामान्य अस्पताल में। वहाँ पर ऑक्सीजन का प्लांट भी लगाया जाएगा। और उन्होंने भी बताया कि आने वाले समय में यह भी हो सकता है कि करनाल में 200 बेड का एक सामान्य अस्पताल और बन सके। शायद इसके लिए जगह भी चिन्हित है, इनके पास है, इसके लिए प्रयासरत हैं। सर, इन सबसे हटकर अगर हम बात करें मौजूदा समय में, अभी हमने पीछे भी पढ़ा था, देखा भी था, आपके विभाग के द्वारा, आपके विभाग की एक टीम ने एक ऐसे गिरोह को पकड़ा था जो कि भ्रूण हत्या में संलिप्त था, जो कि अल्ट्रासाउंड केंद्रों में जहाँ पर कि यह सर्विसेज इलीगल हैं, उनके माध्यम से ऐसे आपने गिरोह को पकड़ा था, जो इसको हम PNDT act भी कहते हैं। सर, इसके बारे में क्या कहना है कि लोगों की मानसिकता बदलने की ज़रूरत है कि वो कन्या को भी या गर्भवती महिला का पहले से चेकअप करा लेते हैं, अगर लड़की है तो उसको गर्भ में ही मार दिया जाता है। इसके लिए क्या आपका क्या एक्शन प्लान है और लोगों को आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
नहीं, कहीं ना कहीं ये एक बड़ी दुर्भाग्य की बात है कि करनाल जैसे एक प्रोग्रेसिव डिस्ट्रिक्ट में का जो सेक्स रेशो है वो काफ़ी कम है, और स्पेशली हरियाणा के एवरेज जो सेक्स रेशो है उससे हम 906 पे अभी हैं, जबकि किसी टाइम पे करनाल का अच्छा सेक्स रेशो हुआ था करता था, लेकिन कुछ पिछले देर में ये देखने में आया है कि यहाँ सेक्स रेशो में उतना सुधार नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हैं जिसके कारण ये सेक्स रेशो में गिरावट आई है। उसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने अब पूरे कदम उठाए हैं। हमने रेगुलर इनके साथ मीटिंग्स करके जो हमारे अल्ट्रासाउंड सेंटर्स हैं उनको वार्निंग्स इशू करी हैं। कहीं भी कोई ऐसी इलीगल एक्टिविटी में पाया गया तो स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा। और उसी कड़ी में चलते हुए रिसेंट टाइम में हमारे दो रेड्स हमने MTP act में करी हैं, असंध में एक्ट करी है जिसमें कि इलीगल MTP करते हुए अरेस्ट किया गया है और इसी तरह MTP kits को बरामद किया गया है इंद्री में, वो हमारी टीम ने रेड करी है। अभी पिछले हफ्ते ही, अभी हमारे 10 दिन पहले एक इंटरस्टेट रेड करी गई थी जिसमें यूपी के एक गांव में, टाउन में हमारे डिकॉय कस्टमर का वहाँ पे इलीगल वो कर रहे थे अपन सेक्स डिटर्मिनेशन, तो उनमें भी जितने टाउट्स थे उनको पकड़ा गया है। तो स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह कार्यरत है और हम ये श्योर करना चाहते हैं कि कहीं भी कहीं ऐसी इलीगल एक्टिविटी कहीं हमारे पास आती है, इमीडिएटली एक्ट किया जाएगा। और मैं पब्लिक से भी आग्रह करना चाहूँगा कि इसमें कोई भी उनके पास सूचना ऐसी है वो तो टोटल गुप्त रखी जाएगी, उनका नाम गुप्त रखा जाएगा और उसके अतिरिक्त वो ठीक सूचना पाई जाती है कोई ऐसा कार्य करता है गर्भपात का तो 1 लाख रुपए का इनाम भी विभाग की तरफ से दिया जाता है। तो वो हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं अगर उनको ऐसा पता होता है कि भी कहीं ऐसी एक्टिविटी चल रही है।
देखिए, डॉक्टर योगेश ने हमें विस्तार से जानकारी दी कि इस समय मौजूदा समय में करनाल की जो सेक्स रेशियो है वो 1000 लड़कों के पीछे 906 लड़कियां रही हैं, जो कि बाकी जिलों की अपेक्षा काफ़ी कम है। इसे और बेहतर बनाने के लिए जनता का सहयोग भी चाहिए। इन्होंने यह भी बता दिया कि अगर कोई अपने आसपास ऐसी इलीगल एक्टिविटीज़ को देखता है तो वो उनकी सूचना विभाग को दे सकता है। विभाग द्वारा उनका नाम भी गुप्त रखा जाएगा, उनका पता गुप्त रखा जाएगा। अगर वो सूचना सही पाई जाती है तो उन्हें इनाम के रूप में 1 लाख रुपए की राशि भी दी जाएगी। इसके अलावा विभाग द्वारा जो रेड की गई है पिछले कुछ समय में, इंद्री में रेड की गई थी, असंध में रेड की गई थी, अब उत्तर प्रदेश में भी करनाल स्वास्थ्य विभाग की टीम ने रेड मारकर एक महत्वपूर्ण सफलता को अर्जित किया था। इसके साथ साथ इनका लोगों से यह भी कहना है कि लोग अपनी मानसिकता को बदलें, लड़कियां किसी भी तरह से लड़कों से पीछे नहीं हैं, वह हर कदम पर माँ बाप का साथ देती हैं, समाज में अपना अहम योगदान आप करते हैं। मैं Samachar Express से बात करने के लिए डॉक्टर योगेश शर्मा का दिल से धन्यवाद करूंगा। मैं Tarun Verma, senior camera person Sunny Chaudhary, Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.